एक बड़ी सियासी खबर से तो पश्चिम बंगाल ग्राम पंचायत चुनाव की काउंटिंग जारी है। सुबह आठ बजे से ही बंगाल में वोटों की गिनती चल रही है और गिनती के दिन भी जबरदस्त हिंसा। साउथ 24 परगना में काउंटिंग सेंटर पर बमबाजी हुई है। हावड़ा में काउंटिंग सेंटर पर हंगामा हुआ है। पुलिस ने इस दौरान लोगों को काबू में करने के लिए, हालात को कंट्रोल में करने के लिए लाठियाँ भी भांजी हैं, लाठियाँ भी चटकाई हैं, लाठी चार्ज किया है। चार अलग अलग तस्वीर, सोचिए जरा, काउंटिंग का दिन है, कुछ ही घंटे में, कुछ ही देर में नतीजे सामने होंगे। लेकिन जब से चुनाव का ऐलान हुआ है, मानो हिंसा अपने चरम पर हो। पंचायत चुनाव की गिनती चल रही है। दूसरी तरफ आप देखिए उपद्रवियों पर किस तरह से लाठियाँ भांजी जा रही है, क्योंकि इन लोगों ने बवाल किया है, हंगामा मचाया है। आज भी हिंसा देखने को मिल रही है। तो एक तरफ काउंटिंग तो दूसरी तरफ हिंसा। बंगाल में बवाल है। देखिए ये बात की बात है कि सरकार किसकी बनेगी। फिलहाल देखिए कैसे इस पूरे सूबे में लोकतंत्र नहीं गणतंत्र दिख रहा है। तो साउथ 24 परगना में काउंटिंग सेंटर पर बमबाजी हुई है। हावड़ा में काउंटिंग सेंटर पर जबरदस्त हंगामा देखने को मिला है और यहां पर पुलिस ने हालात को काबू में करने के लिए, नियंत्रण में करने के लिए लोगों पर लाठियां भी भांजी हैं। और तो और देखिए इनकी हिमाकत, पुलिस को भी नहीं बख्शा, पुलिस पर भी ये उपद्रवी हमला कर रहे हैं, लोगों की जानें जा रही है। रक्त रंजित चुनाव की ये तस्वीर बंगाल से। तो हमारे साथ हमारे सहयोगी जुड़ गए हैं मनोज पांडे। मनोज पांडे, देखिए जरा, एक तरफ काउंटिंग चल रही है, दूसरी तरफ हिंसा है कि थमने का नाम नहीं ले रही है। नतीजे क्या है देखिए, चुनावी नतीजे बाद में आएंगे, फिलहाल लगातार रक्त रंजित चुनाव की तस्वीरें देखने को मिल रही है पश्चिम बंगाल से।
जी बिल्कुल, देखिए जिस तरह से पश्चिम बंगाल में पंचायत चुनाव का शुरुआत हुआ था, हिंसा से ही शुरुआत हुई थी। अब देखिए 40 से ज्यादा लोगों की मौत हो चुकी है। आज काउंटिंग हो रही है, करीबन 22 जिले में तीन सौ उनतालीस काउंटिंग बूथ बनाए गए हैं और सभी जगह पे काउंटिंग चल रही है। लेकिन देखिए जिस तरह से पश्चिम बंगाल के जो साउथ चौबीस परगना है, डायमंड हार्बर, वहां पे सुबह से ही बमबाजी हो रही है। लगातार बीजेपी के जो यहाँ पे एजेंट है उनका आरोप है कि काउंटिंग बूथ पे उन्हें बैठने नहीं दिया जा रहा है। हावड़ा के देखिए बाली में वहां पे एक महिला जो थी बीजेपी की काउंटिंग बूथ पे बैठी थी, बाकायदा उसके साथ में अभद्र व्यवहार किया गया, यहां तक कि उसके कपड़े फाड़े गए। कई तरह से ये एक जिले की बात नहीं है, बांकुड़ा में भी ये स्थिति बनी हुई है। और लगातार देखें कि चुनाव आयोग के जो यहाँ पे जो चुनाव आयुक्त राजीव सिन्हा है, इन सब विषयों पे निगाह पे निगाह बना के रखे हैं कि उन्होंने साफ तौर पे सभी जिले के एसपी और डीएम को आदेश दिया है कि चुनावी हिंसा न हो और उसे कतई बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। लेकिन देखिए जिस तरह से हिंसा पश्चिम बंगाल में कोई ये पहला मामला नहीं है, इसके पहले भी देखिए 2018 में जब पंचायत चुनाव था तो ऐसी हिंसा देखी गई थी, 2013 में भी ऐसी हिंसा देखी गई।
बिल्कुल।
लेकिन सबसे बड़ी बात है कि देखिए आज भी जो काउंटिंग यहाँ पे हो रही है, जगह जगह बैलेट बॉक्स है, गायब है, क्योंकि देखिए बैलेट के द्वारा जो यहाँ पे उनमें लोगों ने अपने मत का प्रयोग किया है, बैलेट के बॉक्स में कैद है और उसी की चोरी हो रही है, उसे तालाबों में फेंका जा रहा है। साफ तौर पे देखिए कि जो स्थिति अभी तक बन के आ रही है, टीएमसी पार्टी सभी जगहों में करीबन देखें कि तिहत्तर हजार आठ सौ सत्तासी यहाँ पे जो सीटें थी उसमें टीएमसी सबसे ज्यादा बढ़त बनाई है।
हम्म
सभी जगहों में टीएमसी की जीत हो रही है और दूसरे नंबर में बीजेपी पार्टी की जीत हो रही है, चूंकि ग्राम प्रधान का ये कह सकते हैं कि चुनाव हो रहा है। लेकिन सबसे चौंकाने वाली बात है जिस तरह से लोगों की एक उम्मीद थी कि पश्चिम बंगाल विधानसभा में देखिए सीपीएम का कोई खाता नहीं खुला था, कांग्रेस का कोई खाता नहीं खुला था, लेकिन सीपीएम इस बार अच्छी फल लेके आ रही है और अच्छी बढ़त लेके आ रही है।
हम्म
ये वाकई कह सकते हैं कि टीएमसी के लिए ये घातक हो रहा है, क्योंकि टीएमसी जिस तरह से जहां पे सीपीएम की सेंधमारी की थी वो वोटर बीजेपी में कन्वर्ट हुए थे, बीजेपी का इस बार कहीं ना कहीं उस चीज को नुकसान दिख रहा है। देखिए ये पश्चिम बंगाल में 2023 पंचायत चुनाव हो रहा है, लेकिन इस पर सभी पार्टियों के जो कार्यकर्ता है, बड़े नेता, एक तरह से मिनी सेमीफाइनल के तौर पर देखा जाता है। देखिए ग्राम प्रधान ग्राम स्थल की ये चुनाव होता है, क्लबों के द्वारा यहाँ पे लोग संचालित किया जाते हैं, बंगाल की राजनीति क्लबों के इर्द गिर्द घूमती है और जिसका इस पे वर्चस्व होगा, देखिए सीधा 2024 के लोकसभा चुनाव पे इसका असर जाएगा, क्योंकि 2024 में देखिए मुख्यमंत्री ममता बनर्जी लगातार सारी विपक्षी पार्टियों को एकजुट कर रही है और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और बीजेपी पार्टी को कैसे हराया जाए, अब यहीं से बंगाल की एक तरह से कहिए शुरुआत हो रही है। 2023 पश्चिम बंगाल की एक तरह से सभी पार्टियों के मिनी सेमीफाइनल का रूप है। और देखिए इस समय चुनाव आयोग जो राजीव सिन्हा है, बाकायदा यहाँ चुनाव आयोग यहाँ बैठे हुए हैं और उन्होंने सभी जहां पे काउंटिंग हो रही है वहां पे बाकायदा निगाह बना के रखे कि हिंसा कहाँ हो रही है, सभी जगहों पे। लेकिन छुटपुट हिंसा हो रही है, हिंसा आखिर कब रुकेगी, ये सबसे बड़ा सवाल बना हुआ है कि बंगाल के लोग मासूम कब होंगे, कब सुरक्षित होंगे, क्योंकि पंचायत चुनाव में जिस तरह की हिंसा देखी गई ऐसी उम्मीद किसी को नहीं थी। लेकिन सबसे ज्यादा आज काउंटिंग दिन हिंसा भी हो रही है और जगह जगह बमबारी हो रही है। यहां तक देखें कि जो सुरक्षा के लिहाज से कहा जा रहा था कि केंद्रीय बलों की तैनातगी की जाए, केंद्रीय बलों की तैनातगी साफ तौर पर केंद्रीय बलों के जो जवान थे उन्होंने आरोप लगाया है चुनाव आयोग पे कि चुनाव आयोग ने जो संवेदनशील बूथ थे जहां उनको सूचना नहीं दी गई, उस बारे में नहीं बताया गया। इसमें देखिए केंद्रीय बलों के जवानों को भी चोट लगा है, उन्हें बमों के कई छर्रा लगे हैं। तो साफ तौर पर चुनाव आयोग कहीं ना कहीं पंचायत चुनाव के घेरे में था। देखिए सीवी आनंद बोस जो कि पश्चिम बंगाल के राज्यपाल हैं, लगातार चुनाव आयोग को कड़ी शब्दों में निंदा की है और चुनाव आयोग की भूमिका पे कई बार सवाल भी खड़ा किए हैं।
हम्म
सीवी आनंद बोस पश्चिम बंगाल के सभी जिलों में जा रहे हैं, पंचायत चुनाव के नामांकन से लेकर जिस दिन यहाँ पे वोटिंग हो रही थी उस दिन भी, और आज भी भांगड़ का ऐसा जो वहाँ पे हिंसा है, वहाँ पे टीएमसी और आईएसएफ के जो कार्यकर्ता है, आईएसएफ के जो जीत हो रही है वहाँ पे उन्हें नहीं जाने दिया जा रहा है, उन्हें प्रमाण पत्र जो जीत का है वो नहीं लेने दिया जा रहा है। तो कह सकते हैं बंगाल में हिंसा आखिर कब रुकेगा, ये सबसे बड़ा सवाल बना हुआ है।
बिल्कुल
और इसको लेकर विरोधी पार्टी तो लगातार सवाल उठा ही रहे थे और पश्चिम बंगाल के जो है राज्यपाल सीवी आनंद।
बिल्कुल बिल्कुल मनोज, तैयारियां एक तरफ है, मॉनिटरिंग एक तरफ है, लेकिन लोकतंत्र पर जो खून के धब्बे लगे हैं, छींटे लगे हैं, उन्हें कौन छुड़ाएगा। बहुत बहुत शुक्रिया फिलहाल आपका तमाम जानकारी के लिए। आप नजर बनाए रखिए, आगे भी अपडेट्स लेंगे। अब आपसे एक और बड़ी खबर है, इसी खबर से जुड़ी हुई, बंगाल में हिंसा पर बीजेपी ने हमला किया है टीएमसी पर। ऐसी हिंसा ना कभी देखी ना कभी सुनी, ये कहना है भारतीय जनता पार्टी का। बंगाल पंचायत चुनाव के दौरान 45 लोगों की हत्या की गई। बंगाल सरकार ने संगठित हत्याएं करवाई। अब कहां गई राहुल गांधी की मोहब्बत की दुकान? तो एक साथ टीएमसी और साथ ही साथ कांग्रेस पर भी हमला।
हिंसा हो रही है वो अपने आप में अप्रत्याशित है। इससे पहले कभी इस प्रकार की हिंसा न हमने कभी देखा था, न किसी चुनाव में सुना था। ममता जी, आपको उत्तर देना होगा, क्या यह लोकतंत्र है कि एक राज्य के लोग चुनावी गणना के दिन राज्य छोड़ करके दूसरे राज्य में वो शरण लेते हैं? और यह पहली बार नहीं हो रहा है, असेंबली के चुनाव में भी ठीक इसी प्रकार हुआ था कि अगर यही दृश्य कोई भाजपा शासित राज्य से आ रहा होता तो हाहाकार मच गया होता। ये सारे नेता, ये जो हाथ पकड़ पकड़ के कभी बेंगलुरु में खड़े होते हैं तो कभी किसी और राज्य में खड़े होते हैं, महाठगबंधन का दृश्य दिखाते हैं। कहां है वे सारे नेता? कहां है लालू प्रसाद यादव? कहां है नीतीश जी? कहां है वो मोहब्बत की दुकान खोलने वाले राहुल गांधी? कहां है ये सारे महाठगबंधन के नेता? एक के मुंह से एक शब्द नहीं निकला है, एक शब्द नहीं।